नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। ये वीडियो UPPCS प्री जो 24 अक्टूबर को एग्जाम हुआ था उसका सेकेंड पेपर है, यानी समान अध्ययन। देखिए यहाँ लिखा है सेकेंड पेपर, ये समान अध्ययन टू और दो घंटे का सी सीरीज का ये है बुकलेट, जिसका भी सी सीरीज होगा उसको मिलाने में आसानी होगी। तो चलिए पेपर को सॉल्व करते हैं। पूरा टोटल सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन का ही सॉल्व इसमें मिलेगा आप लोगों को। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना न भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें जिजीविषा का अर्थ है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा जीने की इच्छा, ये इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, उसे नहाकर भोजन किया वाक्य में नहाकर किस क्रिया का उदाहरण है? तो ये संयुक्त क्रिया का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हो सकता है वह आया हो वाक्य है, तो यह वाक्य कैसा है? तो ये जो है संदिग्ध वर्तमान वाक्य है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, निम्नलिखित तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म है, तो तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म पूछ रहा है इसमें, तो इसका राइट आंसर डी वाला होगा इसमें, अवश्याय डैश ओस, ये तत्सम है एक और एक ओस जो है तद्भव है। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, पांच से नौ तक पैराग्राफ से आपको पढ़कर आंसर देना है, तो चलिए हम डायरेक्ट आंसर देते हैं इसका। आप लोग पैराग्राफ पढ़े होंगे, पढ़ लीजिएगा। पांचवा नंबर देखिए है, आत्मसंयम का तात्पर्य है, यानी कि आत्मसंयम का क्या तात्पर्य है? तो इसका तात्पर्य होगा इंद्रियों के विषय के प्रति आकर्षक पर संयमन। क्वेश्चन नंबर छह है, सत्ता चयुत का सही वर्तनी विश्लेषण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, स अ त त आ च य उ त अ, बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, आज का मानव जीवन को अधिक जटिल कैसे बना रहा है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी सही है, संसार की सुख समृद्धि को बटोरने के प्रयत्न। क्वेश्चन नंबर आठ है, गद्यांश के अनुसार भौतिक पदार्थ है, तो गद्यांश के अनुसार भौतिक पदार्थ है, तो इसका राइट आंसर डी होगा इसमें, सुख दे सकते हैं किंतु आनंद नहीं। क्वेश्चन नंबर नौ है, भौतिक पदार्थों के प्रति इंद्रियों का प्रबल आकर्षक है, तो प्रबल आकर्षक इसमें राइट आंसर होगा डी, मानवीय दुखों का मूल कारक कारण। क्वेश्चन नंबर दस नंबर आते हैं, यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर दस, बहती गंगा में हाथ धोना मुहावरे का सही अर्थ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, अवसर का लाभ उठाना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अज का अर्थ नहीं है। अज का अर्थ नहीं है ये पूछ रहा है, तो मोती जो है अज का अर्थ नहीं है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्न में से सही युग्म चुनिए, इसमें कौन सा सही युग्म है? तो आमदनी फारसी, ये जो है बारह का बी राइट आंसर होगा, ये सही है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शब्द में एकाधिक उपसर्गों का प्रयोग हुआ है? तो ये प्रयोग हुआ है किसमें? व्याकरण में। इसका राइट आंसर सी होगा, तेरह का व्याकरण। क्वेश्चन नंबर चौदह है, महत्वपूर्ण कृति कृष्णायन उत्तर प्रदेश की बोलियों में से किस बोली में लिखी गई है? तो ये लिखी गई है किस बोली में? ब्रज बोली में। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ब्रज बोली में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आजीवन में समास है। तो आजीवन में समास है किस, कौन सा समास है? अव्ययी भाव, अव्ययी भाव। क्वेश्चन नंबर सोलह है, चयन शब्द चयन की दृष्टि से इनमें से एक शुद्ध वाक्य है। एक शुद्ध वाक्य है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। रामचंद्र शुक्ल ने अनेक ग्रंथों की रचना की, ये एक शुद्ध वाक्य है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उत्कर्ष का विलोम है। उत्कर्ष का विलोम क्या होता है? अपकर्ष। क्या होता है? अपकर्ष। क्वेश्चन नंबर अठारह आता है, सुमेलित करने वाला ये अल्प विराम, अल्प विराम, ये देखिए अल्प विराम का चिन्ह ऐसे होता है। कोष्ठक, कोष्ठक जानते ही हैं आप लोग, ऐसे होता है ये चार नंबर बी का। संक्षेप सूचक ये है आपका दो नंबर, योजक एक नंबर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सुमेलित हो गया है आपका अठारह का डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें पूछा है, तो वो है आपका घनिष्ठ। उन्नीस का बी होगा इसमें, घनिष्ठ जो है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। क्वेश्चन नंबर बीस है, स्वार्थ में कौन सी संधि है? स्वार्थ में कौन सी संधि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी, यण संधि। कौन सा है? यण संधि। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए इनमें से किस उपसर्ग का प्रयोग शुद्ध है? तो ये शुद्ध है आ, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, आ शुद्ध है इसमें।
क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से देवता का पर्यायवाची शब्द है। देवता का पर्यायवाची शब्द है, तो इसका जो है विबुध जो है पर्यायवाची शब्द है। राइट आंसर हो जाएगा 22 का बी सही है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, हिंदी शब्दकोश में क्षत्रिय छ का क्रम इनमें से किस वर्ण के बाद में आता है? तो ये आता है क वर्ण के बाद, क्षत्रिय। तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, क। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, इंग्लिश वाला है तो इंग्लिश का आप लोग पढ़ लीजिएगा। 24 नंबर का सी इसमें राइट होगा देन, यानी fill in the blank in the given sentence by choosing the correct option. No sooner did they arrive they started laughing. तो ये जो है आपका आंसर इसमें सी होगा देन। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, 25 का राइट आंसर इसमें बी होगा, इसको मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, 26 का राइट आंसर इसमें ये होगा टोलरेट। क्वेश्चन नंबर 27 आते हैं, which of the these word in the world wrongly spelled. तो 27 का राइट आंसर इसमें होगा आपका डी, ट्रांसमिशंस। इसके बाद देखिए 28 तक एक, 28 से 31 तक पैराग्राफ है, इसमें से आंसर देना है तो ये भी आसानी होगा। तो 28 नंबर का मिला लीजिएगा, पैराग्राफ पढ़कर आप लोग आंसर दे सकते हैं। तो 28 का राइट आंसर इसमें सी होगा सही। 29 का देख लीजिए, 29 का भी राइट आंसर इसमें सी सही होगा। इसके बाद आते हैं 30 नंबर, 30 का जो राइट आंसर होगा इसमें बी वाला सही होगा 30 का। 31 नंबर देखिए, 31 का राइट आंसर होगा इसमें बी, 31 का बी होगा। और 32 नंबर पर आते हैं, 32 नंबर का इसमें choose the correct indirect speech of the given sentences दिया इसमें इनकरेक्ट। तो 32 का राइट इसमें आंसर होगा आपका डी, इसका राइट आंसर होगा 32 का। क्वेश्चन नंबर 33 आते हैं। अब यहाँ से आपका जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों प्रारूप में क्वेश्चन होंगे, और उधर इंग्लिश था तो केवल इंग्लिश में, और उससे पहले हिंदी था तो केवल हिंदी में था। तो इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, केवल हिंदी वाला पोर्शन देखेंगे हम लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। इसमें दिया है प्रतिपुष्टि जानकारी देना प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन एवं कार्यकुशलता को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है, यह प्रकार है। तो यह प्रकार है अंतर्व्यक्तित्व संप्रेषण का। राइट आंसर होगा इसमें 33 का सी। क्वेश्चन नंबर 34 है, दो समानांतर टीमों के बीच एक फुटबॉल मैच देखने के बाद एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि विशेष टीम यानी विजेता टीम जीतने वाली है, यह एक उदाहरण है। तो यह एक उदाहरण कैसा है? तो यह त्रुटिपूर्ण मैक्तिव प्रभाव का उदाहरण है। सॉरी, ये त्रुटि नहीं होगा इसमें, राइट आंसर होगा डी, पश्च दृष्टि अभिनीत का है। राइट आंसर होगा इसमें डी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए एक आदमी ने एक महिला से कहा, उसकी मां तुम्हारे पिता की एकलौती पुत्री है, तो वह महिला उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी आपका माता, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, वह संप्रेषण जो किसी संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज बनाता है कहलाता है, तो ये कहलाएगा पार्श्विक संप्रेषण। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पार्श्विक संप्रेषण। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यदि बीते कल के पहला दिन शनिवार था तो आने वाले कल के बाद कौन सा दिन होगा? तो ये होगा बुधवार, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निर्णय लेने के संदर्भ में व्यक्तिगत संभाव्यताओं को आमतौर पर कहा जाता है, तो आमतौर पर क्या कहा जाता है? अप्रज्ञात्मक संभाव्यता कहा जाता है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अड़तीस नंबर का। क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखिए, सवाल है ये, तो इसका उनतालीस का आप लोग मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर डी होगा two x plus three. Question number चालीस नंबर पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से कौन सचेतन श्रवण में बाधा नहीं है? तो बाधा नहीं है तो वो है द्विक दृष्टिकोण, इसका राइट आंसर हो जाएगा चालीस का बी। क्वेश्चन नंबर इकतालीस आते हैं, साठ व्यक्तियों के सर्वेक्षण में पाया गया कि पच्चीस व्यक्ति समाचार पत्र एच पढ़ते हैं, छब्बीस समाचार पत्र टी पढ़ते हैं, छब्बीस समाचार पत्र आई पढ़ते हैं, तो नौ दोनों यानी एच आई पढ़ते हैं, ग्यारह एच और टी पढ़ते हैं, आठ दोनों टी और आई पढ़ते हैं, तो तथा तीनों तीन सभी तीन सभी तीनों पढ़ते हैं, तो व्यक्तियों की संख्या जो केवल समाचार पत्र पढ़ते हैं है। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, तीस होगी ये संख्या। क्वेश्चन नंबर आते हैं बयालीस नंबर पर, थोड़ा सा धुंधला आया है। यदि कोई व्यक्ति किसी समस्या का समाधान अपने पूर्वानुभव के आधार पर करने का प्रयत्न करता है तो उसे कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है अंतःकरण प्रभाव। इसका राइट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, प्रेक्षकों के समूह X one X two dot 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 X N का पचास के लिए पच, का पचास से लिए किए गए विचलनों का योग दस है, तो छियालीस से किए गए विचलनों का योग सत्तर है, तो प्रक्षेपणों की संख्या पूछ रहा है कितनी होगी। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, बीस होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, संप्रेषण प्रक्रिया में सूचना को जानबूझकर हेरफेर करना कहलाता है, तो क्या कहलाता है जानबूझ के हेरफेर करना? तो ये कहलाता है निस्यंदन।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, निस्यंदन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 45 नंबर आते हैं, पृथक रूप से संबंधित पृथक रूप से संबंधित युग्म का चयन कीजिए। इसका राइट आंसर देखिए इसमें बी होगा, निर्णय वकालत संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 46 है, निर्णय लेने का उद्देश्य होना चाहिए, तो ये उद्देश्य होना चाहिए सर्वश्रेष्ठ विकल्प के निर्धारण। क्वेश्चन नंबर 47 है, ए, बी और सी किसी कार्य को क्रमशः 20, 30 और 60 दिनों में कर सकते हैं, तो कितने दिनों में ए उस कार्य को पूरा कर सकता है यदि वह प्रत्येक तीसरे दिन बी और सी द्वारा सहायता प्राप्त करता है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा 15, इसमें होगा 15 दिन। क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी समस्या के समाधान हेतु चिंतन का तरीका नहीं है? तो चिंतन का तरीका नहीं है तो वह है एक एनाग्रास्म, डी इसका आंसर हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर उनचास है, उनचास आप लोग अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार तीसरा शब्द इसमें व्यवस्थित करना है, तो उनचास का राइट आंसर हो जाएगा B, Q E E A S Y. Question number पचास आते हैं, पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया है, तो लोगों के मध्य अंतःक्रिया है तो इसका राइट आंसर होगा डी, सहकालिक अंतःक्रियात्मक। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, प्रभावी संचार होगा यदि वह, इसका राइट आंसर सी होगा, प्रेषक द्वारा इच्छित रूप से प्राप्त किया जाए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह मिला लीजिएगा, इसका right answer sorry question number बावन है, तो इसका राइट आंसर ये वाला सही होगा, इसमें छब्बीस आएगा टोटल इसमें। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, तिरपन भी आसान ही है, तो तिरपन का भी आप लोग मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर डी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्न सारणी सौ कर्मचारियों के साप्ताहिक वेतन वितरण को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर वेतन मान दिया है एक में देखिए, और एक में कर्मचारियों की संख्या दिया है। तो यहाँ पर पूछा है कि 125 से कम तथा 125 तक साप्ताहिक वेतन पाने वाले कर्मचारियों का प्रतिशत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चौवन नंबर का बीस का राइट आंसर हो जाएगा छाछठ होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पचपन आते हैं, दिया है किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 1200 की धनराशि दो वर्षों में तेरह सौ अड़तालीस दशमलव तीन दो हो जाएगी, तो ये छः प्रतिशत की अगर दर रहेगा तो दो वर्षों में इतनी राशि हो जाएगी। सी इसका राइट आंसर होगा पचपन का। क्वेश्चन नंबर छप्पन आते हैं, समान समूह के सदस्यों के मध्य संप्रेषण है, तो इसमें संप्रेषण होगा पार्श्विक संप्रेषण। क्वेश्चन नंबर संतावन है, निम्नलिखित रेखाचित्र त्रिभुजों की गणना करना है, कितने त्रिभुज है इसमें, तो इसमें सोलह त्रिभुज है।
संतावन का इसमें सी आंसर होगा, सोलह त्रिभुज है इसमें। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, एक से सौ तक की गिनती संख्याएं हैं जो न केवल चार से पूर्णतः विभाजित हो बल्कि चार का अंक भी हो, तो वह है सात। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा अंठावन का ए सेवन। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में विभाजित करो और जीतो रणनीति का एक संस्करण है? ये संस्करण है साधन साध्य विश्लेषण का। क्वेश्चन नंबर साठ है, ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें ए बी तीन सेंटीमीटर, बी सी चार सेंटीमीटर तथा बी नब्बे डिग्री है। इसमें पूछा है ये, तो इसमें देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा सी वाला दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, एक्स का न्यूनतम मान क्या होगा, इसके लिए संख्या दिया है ये सत्रह से जो विभाजित हो जाएगा तो इसमें हो जाएगा आपका सी सात होगा इसके संख्या। क्वेश्चन नंबर बासठ है, समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है। तो समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा समस्या पर क्षेत्र के माध्यम से एक प्रकार का भ्रमण होता है। तो बासठ का राइट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, नीचे दिए गए एक बटन के लिए माध्य अट्ठाईस दशमलव पाँच हो तो एक्स के मान क्रमशः है। तो तिरसठ का देखिए इसमें वर्ग अंतराल बारंबारता निकालना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी आठ और सात। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, ये भी आसानी है, यदि किसी कूट भाषा में पेंट को चौहत्तर एक सौ अट्ठाईस लिखा जाता है तो एक्सेल को तिरानवे पाँच सौ छियानवे से है, तो उसी कूट को एक्सेप्ट में कैसे लिखा जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा इसमें ए, यही इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, सात खंभे दिए हैं इसमें P Q R S T U V इस प्रकार से लगाए गए कि अगले दो खंभों के बीच की जो दूरी है एक मीटर कम होती जा रही है। और पहले दो खंभों यानी पी और क्यू के बीच जो है दस मीटर की दूरी है, तो पहले खंभे से और अंतिम खंभे यानी भी तक के बीच की दूरी कितनी होगी? इसकी दूरी होगी आपकी पैंतालीस मीटर। आपको खंभा बना लेना है, एक खंभा हो गया इस पर पी, दूसरा खंभा क्यू। अब यहाँ पर देखिए दिया है पहले दो खंभे यानी पी क्यू के बीच जो है आपकी दूरी कितनी है, दस मीटर है, ठीक दस मीटर है पी और क्यू के बीच। इसके बाद देखिए एक और खंभा यहाँ बना लीजिए आर। अब दिया है कि दस मीटर है और अगले दो खंभों के बीच की दूरी कम होती जाती है, इस प्रकार ये व्यवस्थित है, तो यहाँ पर नौ हो जाएगा। इसके बाद एक और खंभा बनाएंगे यस, यहाँ पर हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। इसके बाद एक और खंभा बनाएगा यहाँ टी, तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ सात हो जाएगा, एक एक मीटर कम हो जा रहा है। इसके बाद एक और खंभा यहाँ बनाएंगे यू, तो यहाँ एक और खंभा बनाएंगे तो इसमें आपका हो जाएगा छः।
इसके बाद आप बनाएंगे भी, तो यहाँ एक खमक हो जाएगा पाँच। ठीक, अब इन सबको जोड़ देंगे तो आपका आंसर 45 मीटर हो जाएगा, क्योंकि P और V जो है कितनी दूरी है ये, तो सबको जोड़ दिया गया तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक पराभाषा परा लैंग्वेज में सम्मिलित नहीं है? तो ये सम्मिलित नहीं है तो वह मौखिक अंतःक्रिया सम्मिलित नहीं है। छियासठ का बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ आते हैं, इसमें आपको खाली चिन्ह भरना है, तो इसका राइट आंसर देखिए बी होगा। इसमें यहाँ पर देखिए सात का चार में गुणा कर दिया है तो यहाँ पर आ गया अट्ठाईस, यानी सच्चौ का अट्ठाईस। यहाँ पर जो है पंद्रह में तीन का गुणा कर दिया गया है, या तीन में पंद्रह का था, यहाँ पर आ गया पंद्रह तिया पैंतालीस। वैसे ही यहाँ पर आ जाएगा आपका दस, पाँच दूना के दस, तो यहाँ पर हो जाएगा दस, सी राइट आंसर हो जाएगा इसका, तो बी वाला इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं अड़सठ नंबर है, अड़सठ नंबर देखते हैं इसका। किसी घन के सभी फलकों को इस प्रकार से पेंट करने के लिए किन्हीं दो संलग्न फलकों के रंग समान न हो, कम से कम कितने रंगों की आवश्यकता होगी? इसमें कम से कम तीन रंगों की आवश्यकता होगी। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, निर्णय लेने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? उनहत्तर नंबर देखिए कौन सा इसमें कथन सही है। दिया है मानवीय तार्किकता सीमित है, दूसरा दिया कोई भी व्यक्ति अभ्यास के माध्यम से अपने निर्णय लेने में सुधार कर सकता है, तो इसमें दोनों सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, उनहत्तर का सी राइट आंसर हो जाएगा। सत्तर नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी की संख्या नहीं है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सत्तर का ए, दो सौ छप्पन श्रेणी की संख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, यहाँ पर जो है सही अनुक्रम में व्यवस्थित करना है, पहले कौन आएगा? तो इकहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी। सबसे पहले दूसरा नंबर आएगा ललाट आएगा, इसके बाद आपका कान आएगा, इसके बाद ठोंडी आएगा, ठीक, इसके बाद आपके छाती आएगा, फिर पेट आएगा और लास्ट में पैर आएगा। बी वाला राइट आंसर होगा इकहत्तर का बी। क्वेश्चन नंबर बहत्तर नंबर देखिए, क्वेश्चन है सॉल्व करने के लिए, बहत्तर का यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका शून्य। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की आधारभूत प्राविधि कौन सी है? तो ये प्राविधि पूछ रहा है कौन सी है, तो तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ये संप्रेषण है ये। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, किसी परीक्षा में तीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का बटन निम्नलिखित सारणी में दिया गया है। तो निम्नलिखित सारणी में दिया गया ये पूछा जा रहा है इसमें, तो चौहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, बावन यहाँ पर होगा।
क्वेश्चन नंबर पचहत्तर नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा असंगत है, इसको चुनना है, तो चौदह नंबर इसमें असंगत है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, छिहत्तर नंबर का देखिएगा, छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, एक सौ छियानवे होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत है, तो ये स्रोत है कमजोर संप्रेषण, सतहत्तर का बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, संख्याओं के युग्म का चयन कीजिए, कौन से अन्य से विषम है, तो इसमें राइट आंसर सी होगा, चौंतीस छह इसमें विषम है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी नंबर आते हैं, सूर्योदय के बाद एक सुबह मोहन और सोहन एक लान में एक दूसरे की पीठ करके खड़े हैं, मोहन की छाया उसके ठीक बाईं ओर पड़ रही है, तो सोहन का मुंह किस दिशा में है, तो ये किस दिशा में, तो ये दक्षिण दिशा में, यानी उन्यासी का राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, समस्या पर निद्रा एक प्रकार है, तो समस्या पर निद्रा एक प्रकार है तो वह है उद्भवन का, किसका है, उद्भवन का। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, त्रिभुज से संबंधित है, इसका मिला लीजिएगा आंसर बी होगा इसमें, इक्यासी का राइट आंसर इसमें बी होगा, बीस अंश। क्वेश्चन नंबर बयासी है, कथन और कारण से है, संचार के लिए चंद्रमा को एक उपग्रह के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता, चंद्रमा पृथ्वी की भूमध्य सतह से गतिमान नहीं होता है, दोनों सही है और व्याख्या भी करता है इसका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, बयासी का ए होगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखिए, दिया है इसमें प्रोफेशनल शब्द के अक्षरों से निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, तो नहीं बनाया जा सकता है तो वो है नॉर्मल, इसका राइट आंसर होगा सी नॉर्मल। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, सक्षमता, संबद्धता, स्वायत्तता की मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरी करने यानी पूरा करने के लिए किन कौशलों का एक प्रभावी भंडार आवश्यक है, तो ये है अंतर्व्यक्तित्व कौशलों का एक भंडार आवश्यक होता है इसमें। क्वेश्चन नंबर पचासी है, कथन से है, यहाँ पर कथन मिला लीजिएगा, पचासी का आपको आंसर डायरेक्ट बता दे रहे हैं, पचासी का आंसर हो जाएगा इसमें बी, केवल तर्क जो है सेकेंड वाला इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर छियासी नंबर आते हैं, समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग दर्शाता है, तो ये उपयोग दर्शाता है, राइट आंसर ये होगा तकनीकों का अनुप्रयोग जिनका उपयोग पिछली समान परिस्थितियों में किया गया था। क्वेश्चन नंबर सतासी है, दिया है एक वायुयान अपने निर्धारित समय से 30 मिनट देरी उड़ा और इसे 1500 किलोमीटर दूर अपने गंतव्य पर समय से पहुंचने के निर्धारित गति को 250 किलोमीटर बढ़ाना पड़ा, तो निर्धारित गति पूछ रहा है इसमें, तो इसकी गति थी 750 kilometre per hours. Question number अट्ठासी है, अट्ठासी का राइट आंसर आप लोग मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर सी होगा, दो और चार इसमें अनुसरित होते हैं।
सी इसका राइट आंसर होगा अट्ठासी का। क्वेश्चन नंबर नवासी नंबर आते हैं इसमें, संगठनों के अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसमें सही है? तो नवासी का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, इसमें केवल दो ही इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, दिया है इसमें टैलेंट का संबंध एक्सप्रेस से हो तो सर्च को कैसे कूट में लिखेंगे? सेम है वही ए बी सी डी लेकर आपको लगाना है इसमें कूट। तो नब्बे का राइट आंसर आपका आ जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, प्रभावी समस्या समाधान का इष्टतम ढंग ढंग है, तो इसका ढंग क्या है? तो अभिधारणा एवं अनुमति को संतुलित करना। क्वेश्चन नंबर बानवे है, यदि एक वृत्ताकार मार्ग की बाहरी तथा भीतरी परिमापों का अनुपात तेईस संबंध बाईस है तथा मार्ग पांच मीटर चौड़ा हो तो आंतरिक वृत्त का व्यास होगा, तो इसका व्यास होगा 220 मीटर। राइट आंसर सी होगा बानवे का। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखते हैं, ड्यूमा का संबंध रूस से है, उसी प्रकार जिस प्रकार सोरा का संबंध किससे है? तो ये सोरा का संबंध अफगानिस्तान से, वहां की संसद का नाम है सोरा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरूप अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण की गतिविधता पर बल देता है? ये बल देता है अंतःक्रियात्मक प्रतिरूप का। राइट आंसर इसका चौरानवे का होगा बी। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, सोनिया ने एक वस्तु 16% लाभ पर बेची, यदि उसने उसे 4% कम खरीदा होता तो 8 रुपया पर बेचा होता, तो उस पर 25% लाभ मिलता। तो वस्तु का क्रय मूल्य पूछ रहा है इस पर कितना होगा? तो वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा आपका दो सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को रूपांतरित किया जाता है, तो ये क्या कहता है आंतरिक मानसिक प्रतिनिधित्व में। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा छियानवे का। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, देखिए इसमें निम्नलिखित श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात करना है, तो इसमें गलत संख्या क्या होगा? तो इसमें गलत संख्या आपका अट्ठाईस हो जाएगा यहाँ पर, तो राइट आंसर इसका होगा बी अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, सृजनात्मक समस्या समाधान संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है ये पूछ रहा है इसमें, अभिसारी चिंतन से है या सोच समूह से है या सक्रिय श्रवण से है या अपसारी चिंतन से है। तो यहाँ पर पूछा है सृजनात्मक समस्या का समाधान संबंधित है, तो ये है अपसारी चिंतन से। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अपसारी चिंतन से। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, दिया है इसमें विवाद सदैव समाहित करता है, विवाद जो है सदैव समाहित करता है, प्रतिशोध, क्रोध, जुनून या मतभेद। तो विवाद जो है सदैव समाहित करता है तो वो है मतभेद। राइट इसमें आंसर होगा मतभेद। क्वेश्चन नंबर सौ है और अंतिम क्वेश्चन है ये। दिया है कि व्यक्ति के कार्य समय का लगभग कितने प्रतिशत भाग अंतर्व्यक्तित्व संप्रेषण में व्यस्त होता है। ये पूछा जा रहा है कि व्यक्ति के कार्य का लगभग कितने प्रतिशत, व्यक्ति के कार्य का समय का, व्यक्ति के कार्य समय का लगभग कितने प्रतिशत जो है, कितने प्रतिशत भाग जो है अंतर्व्यक्ति संप्रेषण से व्यस्त होता है। तो वो दिया है ऑप्शन देखिए, अस्सी से नब्बे प्रतिशत, साठ से सत्तर, सौ प्रतिशत या चालीस से पचास प्रतिशत। इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी वाला जो है राइट आंसर होगा। तो ये थे आपके जो है सौ हल प्रश्न पत्र जो सेकेंड पेपर हुआ था पीसीएस का ढाई से साढ़े चार बजे के बीच में, और जीएस का भी पेपर अपलोड हो गया है सरसुद्ध हल, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो उसको भी आप लोग देखना चाहें तो सी सीरीज अगर आपकी है तो मिला सकते हैं सी सीरीज वाले, और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं जीएस फर्स्ट पेपर का। और फर्स्ट पेपर का के जीएस वाले अगर आप लोग देखे होंगे या देखना चाहेंगे तो उसमें भी सेकेंड पेपर का भी डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया हूँ। तो ये थे वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।